तो देखिए पूरा जो मैप है ये हम आपके सामने रख रहे हैं और इस मैप के जरिए आपको समझ में आएगा कि फिलहाल जो अमेरिका के रिजल्ट्स हैं वो किस तरफ आगे बढ़ रहे हैं। हमारे साथ खास मेहमान भी हैं, उनसे ही समझते हैं अमेरिका के रिजल्ट्स किस तरफ आगे बढ़ रहे हैं और किसका पलड़ा कितना भारी लग रहा है। हालाँकि 230 सीटों पर ट्रंप जो हैं वो अपनी बढ़त बनाए हुए हैं, 200 सीट वो जीतते हुए फिलहाल नजर आ रहे हैं। हमारे साथ है पूर्णिमा नाथ, रिपब्लिकन कैंडिडेट हैं, प्रिया टंडन हमारे साथ है, राजनीतिक विश्लेषक, रोबिंदर सचदेव यूएस मामलों के जानकार इस वक्त हमारे साथ हैं। लेकिन फिलहाल ये देखिए, हम आपको तस्वीर दिखा देते हैं कौन कहां पर आगे है, कौन कहां पर पीछे है। टेक्सास की अगर आप बात करेंगे तो 40 इलेक्टोरल वोट और यहां पर डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं, कमला हैरिस यहां पीछे हैं। जबकि अगर आप लुसियाना की बात करेंगे तो लुसियाना में 8 इलेक्टोरल वोट हैं और यहां डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं इस स्टेट में भी और कमला हैरिस पीछे चल रही हैं। मिसिसिपी की अगर आप बात करेंगे तो यहां पर भी डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं, कमला हैरिस पीछे हैं। कुल छह यहां पर आप कह सकते हैं सीटें हैं। अगर आप इसे आम भाषा में समझेंगे या भारत के चुनावों से जोड़कर देखेंगे तो अरकांसस की अगर बात करें तो यहां पे डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं, कमला हैरिस यहां पर पीछे चल रही है। देखिए उन स्टेट्स की बात हम कर रहे हैं जो रेड स्टेट्स कहते हैं, कहलाई जाती है। रेड रेड स्टेट का मतलब यह है कि ये जो स्टेट्स हैं ये पारंपरिक तौर पर इनका जो झुकाव रहता है ये रिपब्लिकन्स की तरफ रहता है, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी की तरफ रहता है और ये रिपब्लिकन्स को ही वोट करते हैं। जबकि जो ब्लू स्टेट्स हैं अमेरिका में वो कमला हैरिस यानी कि डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक पार्टी को वोट करते हैं। और इन सब के बीच जो सात स्विंग स्टेट हैं वो ये तय करते हैं कि अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, कौन सुपर पावर का सुपर बॉस होगा। अलबामा की बात करें तो यहां पर भी डोनाल्ड ट्रंप आगे हैं, जबकि कमला हैरिस की अगर बात करें तो कमला हैरिस यहां पर पीछे चल रही हैं। हालांकि चुनाव नजदीक आते आते जो एक बड़ी बढ़त थी डोनाल्ड ट्रंप की, उसमें कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि कमला हैरिस ने सेंध लगाई और कमला हैरिस ने उस उस गैप को पाटने में वो कामयाब रही अपने कैंपेन के जरिए, अपने मुद्दों के जरिए जो कमला हैरिस की तरफ से उठाए गए उन स्टेट्स में कमला हैरिस ने फोकस किया जो स्टेट्स उनके लिए महत्वपूर्ण है, उनकी जीत के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन फिलहाल जैसे जैसे नतीजे सामने आ रहे हैं उन नतीजों को देखकर यह जरूर कहा जा सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप एक जीत की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। 230 सीटें कुल अभी तक डोनाल्ड ट्रंप जीतते हुए नजर आ रहे हैं और पीछे कमला हैरिस नजर आ रही हैं। बहुमत का आंकड़ा अगर आप समझेंगे अमेरिका के लिए कुल 538 वोट्स के जरिए अगर आप समझेंगे तो 270 ये बहुमत का आंकड़ा हो जाता है और 230 पर अभी जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो हमें लीड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये जो नतीजे हैं वो किस तरफ बढ़ रहे हैं या जो गुंजाइश कांटे की टक्कर की कही जा रही थी, प्रिया जी, क्या ये कांटे की टक्कर में इसे अभी भी कहूं या अब इसे ऐसे कहा जाए कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो बढ़त बनाई थी शुरुआत से कैंपेन के दौरान से, वो बढ़त बनाने में या उस बढ़त को कायम रखने में वो कामयाब रह पाए?
जी, बढ़त बनाई है तो बहुत अच्छी बात है। पहले बात नमस्कार, मुझे इनवाइट करने के लिए धन्यवाद। बढ़त बनाई है ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं फिर आपसे कहूँगी कि कांटे की टक्कर इसलिए मानिए क्योंकि आपको याद है 2016 में ये था कि हिलरी क्लिंटन ने तो अपने कपड़े निकाल लिए थे कि स्वेरिंग इन सेरेमनी में जा रही हैं, और फिर उनको मालूम पड़ा कि नहीं, ट्रंप जीत चुके हैं। इसलिए ये कहना अभी भी थोड़ा जरा जल्दी होगा कि ट्रंप ही जीत रहे हैं। लग लग यही रहा है कि ट्रंप ही जीतेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा जरा गुंजाइश करके कहना ज्यादा सही रहेगा।
ठीक है, अभी थोड़ा इंतजार और कर लेते हैं, लेकिन फिलहाल जो नतीजे सामने आ रहे हैं, जो रुझान सामने आ रहे हैं, उसमें तो डोनाल्ड ट्रंप के चेहरे की जो खुशी है वो बरकरार रहेगी।
जी। जी।
कौन इतिहास बनाएगा और कौन इतिहास रचेगा, ये अभी तक की तस्वीर को देखकर मोटा मोटी हमें समझ में आ रहा है। पूर्णिमा नाथ जी, आप इस बात से सहमत करेंगी क्या जो प्रिया जी कह रही हैं कि अभी हमें थोड़ा इंतजार और करना पड़ेगा नतीजों के लिए, तभी हम कह पाएंगे, अभी तो कांटे की टक्कर लग रही है।
Absolutely, thank you so much for having me. देखिए, ये जो सिचुएशन हम अभी देख रहे हैं, this is exactly the same thing that we have seen and witnessed in uh, in uh, 2020 as well. Donald Trump was comfortably winning. 10 बजे, 11 बजे भी that was the case. Suddenly at the wee hour, uh, 2 o'clock, 3 o'clock, things changed, and we all know about the graph. The, it's an infamous graph at this point of time. तो अभी कहाँ पे जाके ये um, uh, मुद्दा खड़ा होगा, we don't know. Give it a time a little bit. Uh, I'm concerned because of the fact that Democrats are not going to take it lightly. You know, they have 5,000 lawyers uh, lined up, uh, and the Republicans in Donald Trump camp uh, only have 500 lawyers.
hmm.
I mean, 10 times more lawyers the Democrats have. And uh, Democrat City को आप देखोगे, follow करोगे, you will see boarded up uh, shops, and uh, they're actually, uh, you know, preparing for riots. Donald Trump जीत भी गए ना, इस this country is going to burn. They are not going to take it lightly. अभी uh, आपने देखा ही होगा कुछ घंटा पहले किसी को अरेस्ट किया गया है। Um, you know, donald trump लीड कर रहे हैं, तो already <laughs> some nuts are out there trying to uh, take him off. So, you know, let's, let's uh, wait and watch uh, what's going to happen. I, uh, the way I uh,
ठीक है, अगर जीत को स्वीकार करना, हाथ को, हार को स्वीकार करना ही एक मुद्दा, अगर मैं पूर्णिमा जी यहाँ पर कहूँ तो बयान तो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से भी सामने आए, वोटिंग वाले दिन उनके वकील की तरफ से बयान सामने आए, तो दोनों ही जो पार्टीज हैं या जो दोनों ही लीडर्स हैं, दोनों ही चेहरे हैं, वो अपनी हार अभी तो स्वीकार नहीं करेंगे, इंतजार तो थोड़ा करना होगा। लेकिन जैसा आप कह रही हैं रोबिंदर सचदेव जी, ये जो चुनाव है ये हर मायने में एक इतिहास रचने वाला चुनाव है, क्योंकि अगर डोनाल्ड ट्रंप जीतते हैं तो 131 साल बाद कमबैक करने वाला कोई लीडर डोनाल्ड ट्रंप होंगे, और अगर कमला हैरिस जीतती हैं तो ये इतिहास होगा कि वो पहली महिला राष्ट्रपति बन जाएंगी अमेरिका की।
Thank you very much. बहुत बहुत ऐतिहासिक है, हर चुनाव ऐतिहासिक होता है हर देश में, पर मेरे ख्याल से अमेरिका के लिए ये इस समय अमेरिकन हिस्ट्री में अमेरिका को 250 साल होने जा रहे हैं इंडिपेंडेंट हुए 1776 से 2026 में 250 हो जाएँगे। अपनी ढाई सौवीं you know whatever जन्मदिन एनिवर्सरी पे अमेरिका मैं कहता हूँ एक क्रॉस रोड पे खड़ा है। आप अभी बात करी थी रेड और ब्लू स्टेट्स, पॉइंट ये कि एक सिंपल सा मॉडल है आपके दर्शकों के लिए। अमेरिका अभी इस कगार पे खड़ा है, अगर ट्रंप जीतते हैं जिनके पार्टी का you know रंग रेड है तो अमेरिका इस रास्ते चला जाएगा। अगर हैरिस जीतती हैं, इनका ब्लू है, तो अमेरिका इस रास्ते चला जाएगा। और ये दो रास्ते बहुत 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 अलग हैं। दोनों पार्टीज ये कह रही हैं, कल एलन मस्क कह रहे थे कि अगर हैरिस जीत गई तो अमेरिका में चुनाव ही नहीं होगा आपके बाद, और इधर हैरिस का कैंपेन कहता है अगर ट्रंप जीत गया तो डिक्टेटर बन जाएगा, फैसिस्ट बन जाएगा, ये तो फिर कंप्लीट अमेरिका को अपना अथॉरिटेरियन बना देगा। तो इन दोनों साइड्स की विजन बहुत डिफरेंट है, ये बहुत ही ऐतिहासिक है। इन एडिशन ऑफ कोर्स जो पॉइंट आपने कहे, महिला, वो भी कलर की, और इंडिया के लिए तो वो भी इंडियन ओरिजिन की। इमेजिन कीजिए क्या मैसेज जा रहा है दुनिया भर में और इंडिया में भी हमारे बच्चियों में कि हम भी सबसे बड़े देश की प्रेसिडेंट बन सकती हैं। और अमेरिका के अंदर भी Indian American community and leaders जैसे प्रिया जी एंड पूर्णिमा जी हैं, इन, इनके नेक्स्ट जनरेशन को क्या मैसेज जा रहा है। सो रेवोल्यूशनरी है ये इलेक्शन और इसका रिजल्ट भी रेवोल्यूशनरी आगे होगा। बहुत उथल पुथल होगी, ये, ये उथल पुथल बढ़ेगी।
हम्म।
अमेरिका आज की दुनिया में मैं कहता हूं एक बॉक्सिंग रिंग बन गया है। अमेरिका में एक सेइंग है कि America is a melting pot, कि अलग-अलग देशों से इमिग्रेंट्स आते थे, यहाँ रहते गए, बसते गए, एक ही वैल्यू सिस्टम में होते गए। मेल्टिंग पॉट 200 साल से अमेरिका। अब अमेरिका एक्चुअली बन गया एक बॉक्सिंग रिंग, जिसमें एक साइड के जो Republican, conservative, right, far right जो भी कह लीजिए, और दूसरी साइड में लिबरल, डेमोक्रेट्स, प्रोग्रेसिव जो भी कह लीजिए, इन दोनों की बॉक्सिंग फाइट हो गई है इस देश में अनफॉर्चुनेटली। तो ये इलेक्शन हिस्टोरिक है and America is at historic turn.